हेलो अब्रिवर्यवन वेलकम टू लॉजिक पाट शाला चैनल आज हम करेंगे प्रीविएस येर क्वेशन्स लेकिन आज हम डिसक्स करेंगे मेडिवल हिस्ट्री तो आज के लेक्चर में जो मुगल एरा है इसके हम क्वेशन्स डिसक्स करेंगे जो कि आपके previous year exams में पूछे गए हैं और ये questions exam में बार-बार repeat होते हैं इस lecture का PDF आपको टेलिग्राम में मिल जाएगा जिसका की link आपको description में provide कर दिया गया है निमलिक में से किस मुगल शासक के नाम पर फतेबाद में एक मस्जिद है तो आपके पास ये 4 options हैं आप इने एक बार देख लीजिए तो किसके नाम पर है तो इसका answer क्या रहेगा तो ये है आपका हुमायू अब हम बात कर लेते हैं हुमायू की तो पहले देखें इनका जो real name है वे क्या था नसीर उद्दिन मोहमद जिने की हम किस नाम से जानते थे हुमायू तो ये मुगल शासक के second emperor थे अगर आपको ये याद रखने हैं आपको sequence अक्सर पूछा जाता है पेपर में कि सबसे पहले कौन था फिर उसके बाद कौन सा मुगल emperor था तो आप इसे ऐसे याद करेंगे B से है आपका बाबर H से हुमायू A से अकबर J से जहांगिर S से शहाजान तो आप इसे भाज से याद कर लेंगे तो ये इनका sequence है अब हम देखते हैं कि जो आपके ये हुमायू है इनकी autobiography है एक क्या है उसको कहते हैं हम हुमायू नामा जो कि किस language में लिखी गई है? Persian language में तो जो हुमायू नामा है ये किस ने लिखा है? तो ये लिखा है गुलबदन बेगम ने Question number two is When Akbar was young, his guardian was अकपर जब छोटा था तब उसका guardian कौन था? तो कौन था? तो इसका अंसर रहेगा आपका option D that is बेराम खान तो वेल अब हम इनके बारे में बात कर लेते हैं अकपर ascended the kingdom of Kalanur in 1556 AD तो जो अकपर है इन्हें जो क्या मिला था? kingdom मिला था वे कब मिला था? 1556 में कहां पे? Kalanur में और Kalanur कहां पे है? पंजाब में अकपर started governance under the protection of बेराम खान as he was made a ruler at the age of 13 तो जो अकपर थे इन्हें ruler बनाया गया था कौन सी age में? 13 years के थे तब लेकिन इन्हें जो protect करता था वे कौन था? बेराम खान He was the chief of Mughal ruler Humayu's army Humayu gave बेराम खान the title of Khane Khana तो जो बेराम खान है इन्हें title दिया गया था किसका? Khane Khana का लेकिन किस ने दिया था? Humayu ने In the second war of Panipat बेराम खान led the Mughal army तो जो second battle हुई थी Panipat की उसमें जो Mughal army को led किया था वे किस ने किया था? बेराम खान ने Question number third is Who was the first nawaab of Awad? तो Awad का पहला nawaab कौन था? तो इसका अंसर क्या रहेगा? तो वेल जो इसका अंसर है आपका Option B that is Saadit Khan तो जो आपका Saadit Ali Khan won और Burhan ul-Muluk Saadit Khan was the first nawaab of Awad He was appointed the Subeda nawaab in 1722 and ruled till 1739 तो इन्हें appoint किया गया था 1722 में और कब तक rule किया था इन्होंने 1739 तक He was also given the title कौन सा टाइटल? Burhan ul-Muluk Ka Question No.4 is Sir Thomas Rowe came as an official ambassador from King James I of England to which Mughal Emperor's court? तो आपने ये बताना है कि जो Sir Thomas Rowe था ये आया था कौन से Mughal Emperor के time पे? तो किस के time पे आया था ये? तो इसका अंसर क्या रहेगा? Option B that is Jahangir तो in 1614 King James I of England sent a diplomat Sir Thomas Rowe to visit the Mughal Emperor Jahangir and negotiate a trade treaty Question No.5 is Which Mughal Emperor is called Zinda Peer? तो Zinda Peer कौन से Mughal Emperor को कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है ये? तो ये कहा जाता है Aurang Zeb को और ये paper में बहुत बार पूछा गया है वेल अगर हम Aurang Zeb की बात करें तो इन्हें जिन्दा Peer कहते हैं और Living Saint He was the last of the great Mughal Emperors of India तो जो ये Mughal Shasak के last Emperor थे ठीक है? कब तक इनका कारेकाल रहा है? 1658 से 1707 तक Aurang Zeb was the third son of Emperor Shahajan and Mumtaz Mahal तो जो Aurang Zeb था ये तीसरा बेटा था किसका? तो वेल हमने जैसे किया था ना भाज करके पहले बाबर आया फिर हुमाईू, फिर अकबर, फिर जहांगीर फिर शहाजान फिर शहाजान के चार बेटे थे और उन में से जो तीसरा बेटा था वे था आपका Aurang Zeb ठीक है? अब हम चलते हैं नेक्स क्वेशन पे क्वेशन नमबर 6 तेस तो ये तो आप सभी को पता है कौन है? बाबर तो हमने कैसे याद किया इसे? भाज से तो बी से बाबर, एच से हुमाईू, ए से अकबर, जे से जहांगीर और एस से शहाजान तो इसका अंसर रहेगा बाबर वोस तो फाउंडर ओफ मुगल एंपायर और फिर्स्ट मुगल एंपरर इन इंडिया हमाईू वोस तो सेकिंड मुगल एंपरर इन इंडिया अकबर थर्ड था जहांगीर फोर्थ था और फिफ्ट कौन था? शाह जहान क्वेशन नमबर 7 तेस विद विच मुगल रूलर is the मोती मस्चिद in आगरा associated आगरा की मोती मस्चिद का संबंद किस मुगल शासक से है? तो किस से है? तो आपके पास ये चार आप्शन से आप इन एक बार देख लीजिए तो जो आपका इसका अंसर रहेगा आपका option D that is अब इसके बार में बात कर लेते हैं मोती मस्चिद in आगरा वस बिल्ट बाई मुगल रूलर शाह जहान तो ये कहां पे देखने को मिलेगी आगरा आगरा कहां पे है? यूपी में शाह जहान कंस्ट्रक्टर दा मोती मस्चिद for his members of the royal court the historical structure built during the reign of शाह जहान देखो जो शाह जहान के टाइम पे और कौन कौन से historical structures बने हैं? ताज महल रेड़ फोर्ट, जामा मस्जिद शालीमार गार्डन इन लाहोर तो ये सब के सब जो historical structures हैं ये किसके टाइम पे बने हैं? शाह जहान के टाइम पे Question No.8 is In which of the following battles Rana Amar Singh Defeated Mughal Prince Mohamed Parvays तो आपने क्या बताना है कि इन में से कौन सी ऐसी बैटल हुई थी जिसमें Rana Amar Singh ने defeat किया था मतलब हराया था किसे Mughal Prince Mohamed Parvays को तो ये कौन सी बैटल थी? तो ये थी Battle of Dewar तो इसका अंसर रहेगा आपका Option A तो जो आपकी Battle of Dewar हुई थी ये कब हुई थी? 1606 में Question No.9 is The first Battle of Panipat was fought between Ibrahim Lodhi and तो जो आपकी पहली Battle of Panipat हुई थी ये किन दो लोगों के बीच में हुई थी? एक तो Ibrahim Lodhi थे और दूसरा कौन था? तो वे था बाबर अगर हम बाद करें बाबर की fights की तो इन्होंने कौन-कौन सी लड़ाईएं लड़ी हैं? इसे आप याद रखेंगे P के कैग से P से रहेगी First Battle of Panipat, K से रहेगी आपकी Battle of Khanwa C से आपकी रहेगी Battle of चंदेरी और G से आपकी रहेगी Battle of घागर ठीक है? और इनका जो sequence है वो कैसे है? ये हुई थी आपकी 15-26 में ये हुई थी 27 में और ये कब हुई थी? और ये कब हुई थी? ये आप मुझे comment box में बताएंगे तो ये देखिए जो First Battle of Panipat हुई है ये हुई है 1526 में और ये बहुत बार पूचा गया है किसके बीच में हुई है? बाबर के बीच में और इबराहिम लोदी के बीच में इसमें क्या हुआ था? लोदी was defeated और मुगल रूल was established in India इसमें लोदी को हरा दिया गया था किसके द्वारा? बाबर के द्वारा और इंडिया में कौन सा रूल स्टार्ट हो गया था? मुगल रूल स्टार्ट हो गया था अब तक टोटल तीन बैटल हुई है पानीपत में पहली बैटल हुई है आपकी बाबर वर्सिस लोदी जिसमें कोन जीता है? बाबर Second Battle of Pानीपत कब हुई है? 1556 में किसके बीच में Hemu versus Akbar और जीता कौन है अक्बर 3rd battle of panipat हुई है आपकी 1761 में किसके बीच में अबधारली और Marathas के बीच में और जीता कौन है अबधारली और ये 3 की 3 battles बहुत important है इसके years भी important है और आपको पता होना चाहिए ये किसके बीच में हुई है और कौन जीता है तो ये पेपर में बहुत बार पूछी भी गई है Question number 10 is Whose rain was called the golden age of mughal architecture तो किसके time को बोला जाता है golden age of mughal architecture तो वे किसके time को बोला जाता है शहाजां के time को तो इसका अंसर रहेगा option C वेल बात करें अगर हम शहाजां की तो इनका कारेकाल रहा है 1628 से लेके 1658 तक ठीक है और इनके time को कहा जाता है golden age of mughal architecture क्यूं कहा जाता है क्यूंकि इनके time पे बहुत सारे monuments बनाए गए थे जैसे कि ताजमहल हो गया red fort हो गया और इनके कारेकाल में peace था इनके कारेकाल में कोई भी foreign threat नहीं था ठीक है इनके कारेकाल में क्या था कि he also did a lot of welfare work like constructing roads बनाई गई थी और canals बनाई गए थे शहाजान ने transfer की थी capital आगरा से दिल्ली में कौन से year कब की थी 1638 में और जो औरंग जीट था जो कि शहाजान का बेटा था उन्होंने क्या किया था अपने ही पिता को जेल में डाल दिया था अराम बाग was originally constructed by which among the following Mughal Emperor तो जो अराम बाग है ये किसके द्वारा बनवाया गया है तो किसके द्वारा बनवाया गया है आपके पास ये चार options है आप इन्हें एक बार देख लीजिए तो इसका अंसर रहेगा आपका बाबर तो वेल अराम बाग was originally built by Mughal Emperor Barber in 1528 अराम बाग is the oldest Mughal Garden in India तो ये सबसे पुराना Mughal Garden है इंडिया में कहां पे है ये आगरा में है Barber was the founder of Mughal Empire ये तो आप सभी को पता है और जो बाबर था ये कब मरा था 1530 में और उसके बाद कौन से Mughal Emperor आया था तो वे था हुमायू ठीक है He wrote Barber नामा अच्छा मेरी बाद सुनो दो हैं आपके Mughal Emperor जिन्होंने अपनी autobiography लिखी है autobiography कौन सी होती है जो कि खुच से इंसान अपनी biography लिखता है एक है आपका बाबर और दूसरा है आपका जहांगी तो इसे कैसे याद रख सकते हैं आप आप इसे याद कर ले ना BJP पार्टी होती है ना तो आप B से रखेंगे बाबर और J से रखेंगे जहांगी और इन्होंने अपनी जो autobiography है लिखी है ठीक है Question number 12 is तो किसकी translation है ये तो ये है महाभारत की translation तो इसका अंसर रहेगा आपका option D वैल जो आपका महाभारता वोस ट्रांसलेटेट इन्टो पर्शन अट अकबर स ओर्डर बाइफेजी और अबदल कादीर बदावनी और नेम्ड रखेंगे ठीक है अकबर का कारेकाल था तो उस टाइम पे बहुत सी चीजों का बहुत सी लिटरेचर का ट्रांसलेशन किया गया था किसमें पर्शन लैंग्वेज में जैसे की महाभारत का रमायन का ठीक है अथरवेद का भागवद गीता का पंच्टंत्र का तो ये सब को सब ट्रांसलेट किया गया था कहां से संस्कृत से पर्शन लैंग्वेज में ठीक है तो जो जजिया कर है ये मुगल समराज्य के दोरान किस पर लगाया जाता था तो जो नोन मुस्लिम सीटिजन्स थे उनके उपर ये टैक्स लगाया जाता था तो इसका अंसर रहेगा आपका ओप्शन दी तो जो ये जजिया है ये स्टार्ट किस ने किया था कुत्व दिन एबक ने और इसे अबॉलिश किसके द्वारा किया गया था तो वे किया गया था अकबर के द्वारा जजिया को फिर से री इंपोस री इंपोस का मतलब होता है फिर से लगाया गया था किसके कारेकाल में और इंगजेब के कारेकाल में ठीक है और ये पेपर में बहुत बार पूछा गया है कि किसने लगाया है फिर किसने अबॉलिश किया है मुगल दरबार की इत्यास किस भाषा में लिखे गए थे तो वेल आपको पता है किस में लिखे गए हैं ये पर्शन में लिखे गए है तो आपने ये बताना है दिनने इलाही का सदस्य कौन बना था वेल दिनने इलाही की बात करें तो ये रिलीजन स्टार्ट किया गया था किसके द्वारा अकबर के द्वारा और इसका मेंबर कौन बना था बीरबल बीरबल कौन है अकबर के जो नवरतन थे नाइन जैम्स थे उनमी से एक बीरबल था अब बात करते हैं दिनने इलाही की इसे इंट्रिड्यूस किया गया था किसके द्वारा अकबर के द्वारा जो ये it is based on monotheism which means belief in one good इसके जो पहले disciple रहा है वे कौन रहा है बीरबल, प्रिंस सलीम और अबुल फैजल राजा बीरबल कौन था, was a Hindu advisor था, किसके court में मुगल emperor अकबर के court में ठीक है Question number 16 is, which Mughal ruler issued Sikha Elchi in Maywar after Chitur victory तो आपने क्या बताना है, Chitur की जीत के बाद किस मुगल शासक ने मेवार में Sikha Elchi जारी किया था तो किस ने किया था, तो इसका अंसर रहेगा आपका option A, that is शहा जहान Sorry, इसका अंसर रहेगा आपका अकबर अकबर ने इशु किया था, Sikha Elchi कहां पे मेवार में जब क्या जीता था, उसने, Chitur की जीत के बाद, उसने Sikha Elchi क्या किया था, इशु किया था Question number 18 is, Who among the following founded the religion दिनने इलाही, तो जो दिनने इलाही धरम की स्थापना किस ने की थी तो वेल हिमा को पहले बता चुकी हूँ किस ने की थी, तो वे की थी अकबर ने और अकबर ने इंट्रड्यूस किया था, मनसबदारी सिस्टम, अकबर ने हराया था किसको हेमू को किस में, सेकिंड बैटल ओफ पानिपत में, कब हुई थी सेकिंड बैटल ओफ पानिपत 1556 में और इन्हों ने क्या बिल्ट किया था, इबादत खाना इन फतेपूर सिक्री, फतेपूर सिक्री कहां पे है, यूपी में, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इबादत खाना किस लिए बनाया गया था Question number 19 is, Third Mughal Emperor of India, तो Third Mughal Emperor कौन था, इन्डिया का, तो हमने कैसे याद रखा है, भाज से, तो बाबर पहला है, हुमायू सेकिंड है, थर्ड कौन रहेगा फिर, अकबर, तो इसका अंसर रहेगा, Option B अकबर आपका Third Mughal Emperor था, अकबर ने सिक्सीड किया था, अपने पिता को, कौन थे, हुमायू, अकबर को कब मिली थी गदी, तो उन्हें मिली थी, जब वह 13 साल के थे, ठीक है, अकबर वोस गिवन दा नेम ओफ, उन्हें निकनेम दिया गया था, दा ग्रेट का, क्यों दिया wisdom by which writer, अकबर के दिनने इलाही को, उनकी मूर्खता का समारक कहा गया था, ग्यान का नहीं, किस लेखक ने ये बात कही थी, तो ये किस ने कही थी, तो ये कही थी, विंसेट स्मित ने, तो इसका अंसर रहेगा, option B, question number 21 is, बाबर was born in the year, तो आपने ये बताना है, बाबर का जनम कौन से वर्ष में हुआ था, तो कौन से year में हुआ था, तो इनका जो जनम हुआ था, वे हुआ था 1483 में, तो ये देखिए, बाबर का जो ओरिजनल नेम था, वे था, जाहिर अल दिन मोहमद, कब हुआ था 15 फर और जो बाबर था, ये आपका पहला मुगल एंपरर था इंडिया में, कौन कौन से लड़ाई लड़ी थी इन्होंने, फर्स्ट बैटल ओफ पानिपत, ये देखिए, मैंने आपको याद करवाई थी न, पी के कैग करके, पी से थी बैटल ओफ पानिपत, के से थी कौन सी, बैटल ओफ खानवा, सीज से थी बैटल ओफ चंदेरी, और उसके बाद जीज से थी बैटल ओफ घागर, जो बैटल ओफ पानिपत थी, इसमें अकबर ने हराया था इबराहिम लोदी को 1526 में, फिर उसके बाद जो बैटल ओफ खानवा थी, उसमें इनोंने हराया था राना सागा को फिर उसके बाद बैटल ओफ चंदेरी में इन्हों ने हराया था मेधनी राय को और बैटल ओफ घागर में इन्हों ने हराया था किसको महमूद लोधी को कब हुई थी ये सीक्वन्स ऐसे याद रखना है आपने 26 में ये 27 में 28 में और ये 29 में Question number 22 is Babar was succeeded to the Mughal throne by तो Babar के बाद कौन बैटा है Mughal गदी पे तो वो बैटा है उनका बेटा हुमायू Question number 23 is Akbar was enthroned in a garden at तो Akbar को एक बगीचे के विराज कहां पे इनको जो गदी दी गई थी वह कौन से गार्डन में दी गई थी तो वह दी गई थी इनको कला नोर जगा है कहां पे पंजाब में Question number 24 is The only Hindu courtier of Akbar was who accepted दिन्ने इलाही वोज Akbar का एक मात्र हिंदू दरबारी जिसने दिन्ने इलाही को सिविकार किया था तो वे कौन था तो वे था आपका Option B That is Beerbal Question number 25 is Ramayan was translated into Persian by whom जिसे कि मैंने आपको बताया है कि अकबर के कार्यकाल में बहुत सारी literature को हमने किसमी convert किया था Sanskrit से Persian language में तो अब पूछा गया है कि Ramayan को किसने convert किया था किसने translate किया था Sanskrit से Persian में तो वे किया था किसने Badouni ने तो इसका अंसर रहेगा Option C इनका पूरा नाम क्या है Abdul Qadir Badouni translated the Ramayan and Mahabharat and many Sanskrit tales and Hindu epics in Persian in accordance with wishes of Akbar Question No.26 is Where French established their first factory तो French ने अपनी first factory कहां पे established की थी तो वे की थी सूरत में तो इसका अंसर रहेगा Option A Question No.27 is During the Mughal rule The police duties in the district were entrusted to the officials known as Mughal शासक के दोरान जिलों में पूलिस की duty अधिकारियों को सोंपी जाती थी जिनने क्या कहा जाता था तो उन्हें कहा जाता था फोजदार तो इसका अंसर रहेगा Option A Question No.28 is The Mughal architecture attained unrivaled magnificence during the reign of तो वे किसका time period था तो वे था शाहा जहान का time period Mughal architecture reached its zenith during the reign of शाहा जहान who constructed Taj Mahal Jama Masjid Red Fort and Shalimar Garden in Lahore तो जो Mughal architecture था जनीत का मतलब क्या होता है बिल्कुल top पे आ गया था तो किसका कारेकाल था उस time पे तो वे था शाहा जहान का Question No.29 is Who got the guitar translated into person तो आपने बताना है गीता को फार्सी में किसने translate किया था तो वे किया था दाराशी को ने तो इसका अंसर रहेगा आपका option D दाराशी को translated भागवद कीता into Persian language जो दाराशी को था ये eldest son था सबसे बड़ा बेटा था किसका शाहा जहान का ठीक है और ये क्या था Great Grandson of Akbar He also translated इन्होंने ओ चीजे किस को translate किया है उपनशित्स को किया है Persian में ठीक है Question number 30 is Chasia was abolished by the Mughal ruler लगाया किसने था तो इसको abolished किसने किया था तो वे किया था Akbar ने re-imposed किसने किया था फिर इसको तो वे किया था जहांगीर ने नहीं इसको re-imposed किया था Orange Zayb ने Question number 31st is Under the Mughals who was administered as a department of the household तो इसका अंसर क्या रहेगा तो इसका अंसर रहेगा Option C That is artillery Under the Mughals artillery was administered as Question number 32 is Which Mughal emperor transferred the Mughal capital from Agra to Delhi तो कौन से Mughal emperor ने translate करी थी Capital Agra से दिल्ली में उसको transfer किया था तो वे किया था शहा जहान ने तो इसका अंसर रहेगा Option C शहा जहान ने transfer करे थी Capital कहां Agra से दिल्ली में Permanently Question number 33rd is Name the Rajput General who bravely fought the Battle of Khanwa before losing to Babar तो आपने ये बताना है कि जो Battle of Khanwa हुई थी ये किस-किस के बीच में हुई थी बाबर के बीच में और कौन सा था राजपूत रूलर कौन सा था तो वे था राना सांगा तो इसका अंसर रहेगा Option C तो इन्होंने ये इस Battle में कौन जीता था बाबर जीता था Question number 34th is In the first Battle of Panipat बाबर faced the armies of तो जो पानीपत के युद में बाबर का सामना किस सैनाओं से हुआ था तो जो first Battle of Panipat हुई थी ये हुई थी आपकी 1526 में किसके बीच में हुई थी बाबर के बीच में और इबराहिम लोदी के बीच में कौन जीता था बाबर जीता था तो इसका अंसर रहेगा Option D Question number 35th is The battle between Barber and Rana Sangha was fought at तो जो battle हुई थी किसके बीच में बाबर और Rana Sangha के बीच में ये कहां पे देखने को मिली थी तो इनकी जो battle हुई थी वे हुई थी खानवा में तो उसे हम कहते हैं Battle of Khानवा और वे कब हुई थी 1527 में जैसे मैंने आपको याद करवाया है आपने इसको याद करना है PK कैक से पहली battle थी Battle of Pani Pat कब हुई ये 1526 में उसके बाद Second battle रही है आपकी Battle of Khानवा ये कब हुई है 1527 में किसके बीच में Rana Sangha of Maywar और किसके बीच में Barber के बीच में Third battle हुई है आपकी Battle of Chanderi किसके बीच में हुई है मेदनी राय और किसके बीच में Barber के बीच में और जो उसके बाद Last battle रही है वे रही है Barber की कौन से 1529 की Mohamed Lodi और Barber के बीच में हुई थी कहां हुई थी घागर में हुई थी Question number 36 is Who defeated Humayu in the Battle of Chosa Chosa के यूद में Humayu को किसने हराया था तो किसने हराया था तो इसका अंसर रहेगा आपका Option D That is शेर शाह सूरी ने इसको हराया था ठीक है Question number 37 is The main outlet for foreign trade during Akbar's reign was the port of Akbar के शाशनकाल के दोरान विदेशी व्यपार का मुख्य आउटलेट का बंदरगा कौन सा था तो कौन सा था तो इसका अंसर क्या रहेगा तो वे था आपका सूरत तो ये रहेगा इसका Option C Question number 38 is Akbar's teacher was Akbar के शिक्षक कौन थे तो कौन थे तो वे थे अब्दूलातीफ तो इसका अंसर रहेगा Option C Akbar's teacher अब्दूलातीफ was an Iranian scholar He was the patron of Akbar from Beraam Khan who was seated on the throne by the title of Ghazaluddin Muhammad Akbar Emperor Ghazi He was lovingly called Khani Baba तो अब्दूलातीफ तो अब्दूलातीफ अक्सर पेपर में पूचे गए है कौन थे तो आपने सिर्फ ये याद रखना है वे थे अब्दूलातीफ Question No. 39 is अक्बर had constructed several forts which did not include the one तो आपने ये बताना है कि अक्बर ने बहुत सारे forts बनवाए थे तो इल्मी से कौन सा fort है जो अक्बर ने नहीं बनवाया तो वे है आपका red fort तो इसका अंसर रहेगा Option D Question No. 40 is Who constructed हाजी बेगम ने तो इसका अंसर रहेगा Option C हाजी बेगम ने construct करवाया था हुमायू का tom कहां पे दिल्ली में ठीक है और जो इसकी construction स्टार्ट हुई थी वे हुई थी 1565 में और खतम कब हुई थी 1572 में जो ये tom है इसे declare किया गया है क्या UNESCO World Heritage Site कब किया गया था 1993 में और इसके जो architect थे chief architect वे थे इसके मिराक मिर्जा गियात ठीक है और हुमायू के पीता थे बाबर और इनका बेटा कौन था अकबर Question No.41 is हुमायू had to run away from India after he was defeated in the battle of तो हुमायू को क्या करना पड़ा था इन्डिया चोड़ के भागना पड़ा था जब इनकी हार हुई थी तो कौन सी battle में इनकी हार हुई थी तो इनकी हार हुई थी battle of कनच में तो इसका अंसर रहेगा option D तो हुमायू was defeated in the battle of कनच by शेर, शा, सूरी 15.40 में ये battle देखने को मिली थी question number 42 is to whom did akbar gave the title of miya akbar ने miya की उपादी किसे दी थी तो किसे दी थी तो वे दी थी इन्होंने किसको आपके पास ये चार options आप इने एक बार देख ली जाए तो इसका अंसर रहेगा option D that is तानसेन को उन्होंने ये title दिया था question number 43rd is the manसवदारी system introduced by akbar was borrowed from the system prevalent in तो इसका अंसर क्या रहेगा तो इसका अंसर है option B जो manसवदारी है ये introduce की गई थी किसके द्वारा akbar के द्वारा तो इन्होंने ये कहां से ये वाली जो आपकी system है ये already कहीं पे चल रहा था तो ये कहां पे चल रहा था तो ये चल रहा था मंगोलिया में मनसवदार implies the generic term for the military kind grading of all royal functionaries of the Mughal Empire दा मनसवदारी system introduced by akbar was borrowed from the system followed in मंगोलिया तो ये system मंगोलिया में follow किया गया था तो वहीं से akbar ने ये system introduced किया था ठीक है question number 44 is अकबर son and successor Salim on becoming the emperor assume the name of अकबर के पूत्र और उत्रदिकारी Salim ने समराट बनने पर का नाम ग्रहन तो उन्होंने क्या नाम ग्रहन किया था तो क्या नाम उनका नाम क्या था तो अकबर का जो बेटा था जैसे मैंने आपको याद करवाया था तो कौन है ये जहांगीर तो इसका अंसर क्या रहेगा आपका तो इसका अंसर रहेगा आपका option D that is नूरुदीन मोहमद जहांगीर question number 45 is who of the following was the biographer of अकबर निमलिक्त में से कौन अकबर का जीवनी लेखक था तो किसने लिखी है अकबर की biography तो वे लिखी है अबुल फैजल ने तो इसका अंसर रहेगा option A A. ने अकबरी is the third volume of अकबर नामा was written by अबुल फैजल he was the court poet of मुगल emperor अकबर question number 46 is which राजपुत dynasty had not surrendered to अकबर? किस राजपुत वंच ने अकबर के साम ने आतम समर्पन नहीं किया था तो किन्होंने ने किया था? तो वे थे सिसो दिया तो इन्होंने surrender नहीं किया था अकबर के सामने question number 47 is during अकबर's reign who was the finance minister of मुगल emperor? तो अकबर के जो time period था उस time पे उनका finance minister कौन था? मुगल empire का तो वे था राजा तोडर मल और ये कौन था? जो नवरतन में से एक ये भी था ठीक है बीरबल भी उनका नवरतन था और तांसेन भी उनका नवरतन में ही आता था तो राजा तोडर मल was the finance minister of मुगल empire during अकबर's reign he was one of the नवरतन्स in अकबर's दरबार question no. 48 is which was the second capital of अकबर? तो अकबर की दूसरी राजधानी कौन सी थी? तो दूसरी राजधानी थी उनकी थी फतेपूर सिक्री जो की कहां पे है? UP में after his military victories over Chittor and Ranthambore अकबर decided to shift his capital from Agra to a new location to honor the Sufi saint फतेपूर सिक्री फतेपूर सिक्री कहां पे देखने को मिलेगी? आगरा डिस्ट्रिक में और वे कहां पे है? UP में question no. 49 is हेमू was captured and brought before अकबर बाए तो हेमू को पकड़ लिया गया था और अकबर के सामने लाया गया था तो कौन लाया था उन्हें अकबर के सामने? तो आपके पास ये चार options है आप इने एक बार देख लीजिए तो इसका अंसर रहेगा option C that is शहा कुलहन महरान ठीक है? question no. 50 is who wrote अकबर नामा? अकबर नामा किसने लिखा था? तो किसने लिखा था? तो वे लिखा था अबुल फैजल ने तो इसका अंसर रहेगा option C अकबर नामा which translates to book of अकबर is the official chronicle of reign of अकबर the third Mughal emperor commissioned by अकबर himself by his court historian and biographer अबुल फैजल who was one of the nine dwells in अकबर court तो किसने किया था? यह अबुल फैजल ने लिखा था अकबर नामा ठीक है? और जो अबुल फैजल है यह कौन है? जो उसके अकबर के जो नव रतन्स थे उनमें से एक यह person था ठीक है? तो यहां भी हमारा खतम होता है यह आज का session I hope आपको यह session अच्छा लगा हो